शहर व शहरी सीमा से लगे क्षेत्र में विकसित होने वाली कॉलोनी की विकास अनुमति प्रदान करने के लिए इंदौर कलेक्टर ने नवाचार प्रारंभ किया है। अब कॉलोनाइजर को कलेक्टर सहित सभी विभागों के समक्ष अपनी कॉलोनी का प्रेजेंटेशन देना होगा। यदि कोई कमी सामने आती है तो विकास अनुमति प्रदान नहीं की जाएगी। नवाचार के तहत पहली बैठक गुरुवार को आहूत की गई, जिसमें 12 कॉलोनी के प्रोजेक्ट प्रस्तुतिकरण के लिए रखे गए थे। देखिए ये खास रिपोर्ट। कॉलोनी विकास के लिए दी जाने वाली अनुमति के लिए अब तक जो प्रक्रिया अपनाई जाती थी उसमें आरआई और पटवारी के प्रतिवेदन के अनुसार अधिकारी अनुमति जारी कर देते थे, लेकिन अब इस प्रक्रिया में बदलाव करते हुए इंदौर कलेक्टर ने अनुमति के लिए आए सभी प्रोजेक्ट का प्रस्तुतिकरण अनिवार्य कर दिया है। यह प्रस्तुतिकरण कॉलोनाइजर द्वारा दिया जाएगा, जिसमें कॉलोनी में क्या सुविधा दी जा रही है, अप्रोच रोड कहां से है, पानी की व्यवस्था क्या होगी, बिजली के लिए क्या इंतजाम किए गए हैं, इन सब की जानकारी प्रेजेंटेशन में देना होगी। इस नवाचार की पहली बैठक गुरुवार को हुई, जिसमें 12 कॉलोनी के प्रोजेक्ट का प्रस्तुतिकरण किया गया। कुछ कॉलोनाइजर ने कॉलोनी विकास के लिए बेहतर तकनीक और इंजीनियरिंग का इस्तेमाल किया है, जबकि 3 से 4 प्रोजेक्ट ऐसे थे जिनमें अप्रोच रोड कहां से है ये कॉलोनाइजर नहीं बता पाए, जबकि कुछ में पानी के इंतजाम पर्याप्त नहीं थे। ऐसे 3 प्रोजेक्ट की अनुमति कलेक्टर ने फिलहाल होल्ड की है, शेष को अनुमति जारी करने के निर्देश दिए हैं।
देखिए, वर्तमान में जो देखने में आ रहा है कि कॉलोनी विकास से संबंधित अनुमतियों के लिए जो हमको प्रकरण प्राप्त होते हैं उनमें भविष्य में किसी प्रकार की कोई समस्या ना आए और जो भी अनुमतियां दे रहे हैं उनमें चाहे रोड की एक्सेस को लेकर हो, बिजली को लेकर, पानी को लेकर या अन्य जो दूसरे वहाँ पर व्यवस्थाएं रहती हैं उनको लेकर भविष्य में किसी तरीके की शिकायतें न हों और पब्लिक जो प्लॉट ले रही है उसको सारी सहूलियत मिल सके। इसलिए आवश्यक है कि एक प्रेजेंटेशन हम लोग आजकल करा रहे हैं डेवलपर के द्वारा, जिसमें सभी विभागों के लोग यहाँ पर मौजूद रहते हैं और उसमें उसको बताना पड़ता है कि जो कॉलोनी की अनुमति उनके द्वारा मांगी जा रही है उसका रोड का एक्सेस कहाँ है, पानी का सोर्स क्या है, बिजली कितनी वो प्रदान कर पा रहे हैं, सीवर क्या क्या कर रहे हैं, एसटीपी किस टेक्नोलॉजी का लगा रहे हैं, जिससे कि अनुमति होने के बाद किसी तरीके की जटिलताएं उत्पन्न ना हो।
कलेक्टर के अनुसार कुछ कॉलोनाइजर ने पानी, सीवरेज और ग्राउंड वाटर रिचार्जिंग को लेकर अच्छा काम किया है। हमारा प्रयास होगा कि इस तरह के इंतजाम अन्य कॉलोनाइजर भी करें ताकि भविष्य में वहां रहने वालों को परेशानी न हो।
देखिए, निश्चित रूप से कई जगहों पर जैसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग को लेकर हो या फिर जो अन्य इस प्रकार से वाटर कंजर्वेशन या एनर्जी कंजर्वेशन को लेकर कुछ चीज़ें जो करी जा रही हैं, तो भविष्य में एक दो बाद और जो प्रेजेंटेशंस होंगी उसके बाद अगर कुछ ऐसी चीज़ें होंगी तो उनको कंपलसरी भी बनाया जाएगा, जिससे बाकी के कॉलोनाइजर्स भी उनका पालन करें और भविष्य में चाहे पर्यावरण हो या जनता हो, उसको उसका लाभ मिल सके।
कलेक्टर आशीष सिंह ने कॉलोनी सेल के अधिकारियों को निर्देश दिए कि वह प्रत्येक प्रोजेक्ट का भौतिक सत्यापन भी करें। अगली बैठक शनिवार को प्रस्तावित की गई है। Bureau report, MP news, Indore.